Hello friends, welcome back to Garbh Guru. मैं dr.priyanka yadav और आज हम बात करने वाले हैं प्रेगनेंसी के पच्चीसवें 25th week के बारे में। यहाँ पर ऐसा लग रहा होगा कि अभी मेरा सातवां महीना चालू हो गया है, लेकिन नहीं, अभी आपका छठा महीना ही चल रहा है और सेकंड ट्राइमेस्टर में है आप अभी। दूसरा, यहाँ पर बात करते हैं बेबी ग्रोथ के बारे में, आपके अंदर क्या-क्या बदलाव आएंगे, आपको क्या-क्या केयर करनी है जिससे बच्चे का ग्रोथ अच्छे से हो, कौन-कौन से टेस्ट कराने ज़रूरी है इस वीक में, और कुछ वहाँ पे एक्सरसाइज वगैरह आपको कौन सी करनी चाहिए, वो सब बातों का डिस्कशन, पूरे वीक का डिस्कशन इस video में हम करने वाले हैं। तो शुरुआत करेंगे हम बेबी से। बेबी के अंदर बहुत ज़्यादा बदलाव आएंगे इस वीक के दौरान। जो एक बदलाव होगा वो बच्चा आपका अभी आंख खोल सकता है। जी हाँ, अभी तक बच्चे की जो आईलिड थी वो बंद रहेगी, बच्चे की आंख बंद रहेगी, लेकिन इस वीक के आसपास आपका बच्चा अभी आंख खोल सकता है और बाहर से जो लाइट आती है, शायद आप धूप वगैरह में जाते हैं तो उसको पता चलेगा, लाइट रिफ्लेक्स को वो रिस्पॉन्ड करेगा। उसका ब्रेन अभी ऑडियो यानी कि बाहर से कोई साउंड आएगा तो उसको भी रिस्पॉन्ड करेगा। वहाँ पे आप उसकी किक फील कर पाएंगे, उसकी मूवमेंट अभी फील कर पाएंगे। बच्चे की मूवमेंट भी इतनी स्ट्रोंग हो जाती है, उसकी मूवमेंट ज़्यादा भी हो जाती है और वो आपको फील ज़्यादा होगी अभी। और मैंने अभी बताया ऑडियो यानी कि वो वहाँ पे सुन भी सकता है, विजुअल यानी कि वो भी दिख भी सकता है। इस तरह से उसकी ब्रेन के जो रिफ्लेक्स होते हैं, ब्रेन के जो संदेशा आता है, जो आप जैसे देख सकते हैं, सुन सकते हैं, वैसे बच्चा भी देख सकता है, सुन सकता है। ब्रेन का जो मैसेज आता है उस तरह से वहाँ पे कोऑर्डिनेट होना शुरू हो जाता है। बच्चे का दिमाग पूरी तरह से अभी और डेवलप नहीं होगा, हर एक चीज़ वो अब हमारी तरह काम नहीं करेगा, लेकिन अभी ब्रेन फंक्शन भी स्टार्ट हो गया है। दूसरा, वहाँ पर उसकी नोस्ट्रिल्स जो रहती है वो भी अभी ओपन हो गई, पहले वो बंद थी, अभी वो ओपन हो गई है। दूसरे ऑर्गन की बात करें तो उसका डाइजेस्टिव ट्रैक्ट जो था वो भी अभी बनना अच्छे से शुरू हो गया है। यहाँ पर वो पूरी अच्छी तरह से फंक्शन नहीं करेगा, लेकिन वो बन गया है। दूसरा, वहाँ पे बच्चा हिकअप यानी कि हिचकी आती है बच्चे को, वो आप फील भी कर पाएंगे। बहुत ही माइल्ड, यदि आप सो रहे हैं या बिल्कुल काम नहीं है, आप अपने शांत स्वरूप में है, तो वहाँ पर उसकी हिचकी भी आप फील कर पाएंगे, क्योंकि बच्चे को इस टाइम पे रिफ्लेक्स आएगा तो हिचकी आना बच्चे की शुरू हो जाएगी। वहाँ पे बच्चा सकिंग मूवमेंट भी स्टार्ट हो जाती है, बच्चा सक भी कर सकता है। उसकी ये जो, अ, बाहर आने के बाद ब्रेस्ट फीड के टाइम पे जो मूवमेंट होती है, इस तरह से मूवमेंट भी आ जाएगी। उसके टीथ के बड्स भी आना शुरू हो जाते हैं इस महीने, इस वीक के दौरान। दूसरा, वहाँ पर उसके लंग की बात करें तो लंग बंद तो गए होते लेकिन वो प्रॉपर तरीके से फंक्शन नहीं करता, यानी कि अभी बच्चा बाहर आएगा तो वो वहाँ पे सर्वाइव नहीं कर पाएगा क्योंकि उसके लंग इनफ मैच्योर नहीं है।
दूसरा, वहाँ पर उसकी स्लीप पैटर्न जो होती है वो अभी फिक्स हो जाती है, यानी कि बच्चा थोड़ी देर सोएगा, फिर उठेगा, फिर सोएगा, फिर उठेगा। तो कभी-कभी आपको ऐसा भी लगेगा कि दो तीन चार घंटे तक वहाँ पर आपको बिल्कुल मूवमेंट फील नहीं हो रही है या थोड़ा लंबा समय कभी ऐसा फील हो तो बच्चा वहाँ पे सो रहा है, ज़्यादा दिक्कत नहीं होती। लेकिन फिर भी उस टाइम पे आपको ऐसा लगे कि मूवमेंट नहीं है तो कुछ मीठा खा लो आप, या कुछ घर पे जो भी चीज़ अवेलेबल हो कुछ खा लो, कुछ मीठा पी लो, तो बच्चा मूवमेंट करना फिर से शुरू कर देगा। तो बच्चे की मूवमेंट भी फील होगी और वो पहले से स्ट्रॉन्ग भी होगी। हालांकि अभी पोजीशन फिक्स नहीं होगी, बहुत सारे लोग बोलते हैं कभी पोजीशन फिक्स हो जाएगी, बिल्कुल नहीं। अभी बच्चा आपका ब्रीच यानी कि ऊपर भी होगा, आड़ा टेढ़ा भी होगा, कहीं पे भी यूट्रस में घूमेगा, सुबह में ऊपर होगा, रात में नीचे आ जाएगा। तो बच्चे की मूवमेंट यहाँ पे होती रहती है, तो पोजीशन अभी फिक्स नहीं होगी। दूसरे सारे ऑर्गन डेवलपमेंट भी अच्छे से हो रहे हैं इस वीक के दौरान। बच्चे की स्किन की बात करें तो उसकी स्किन के लेयर भी बन रहे हैं, उसके अंदर वहाँ पे ब्लड वेसल्स भी डेवलप हो रही है और ऊपर बाल भी आ रहे हैं, तो स्किन का फॉर्मेशन भी अच्छे से हो रहा है। उसके वहाँ पे दूसरे सारे ग्रोथ, जैसे हमारे बॉडी के सब ऑर्गन्स रहते हैं, उसके ऑर्गन सब डेवलप हो गए, अभी उसके ऑर्गन के अंदर जो प्रोग्रेस होनी चाहिए वो इस वीक के दौरान होगी। बच्चे की हाइट और वेट की बात करें तो उसकी हाइट 30 या 40 सेंटीमीटर के आसपास रहेगी और यदि उसके वेट की बात करें तो 600 से 700 ग्राम के आसपास होगा। हाइट और वेट हर एक का अलग रहेगा, मम्मी पापा कैसे है जीन्स के अनुसार वहाँ पे बदलती रहती है। यहाँ पे अंदाजित उतनी हाइट वेट बच्चे का रहेगा। अब बात करते हैं आपके अंदर क्या-क्या बदलाव आएंगे। तो यहाँ पर आपको जो इंडाइजेशन की दिक्कत है वो कभी-कभी बढ़ सकती है, जैसे गैस एसिडिटी होना, वहाँ पे थोड़ा सा आपको कभी-कभी कॉन्स्टिपेशन की दिक्कत भी रह सकती है। तो पानी अच्छे से पिएगा, फाइबर अच्छे से लीजिएगा, बनाना खा सकते हैं यदि उससे एलर्जी वगैरह दिक्कत ना होती हो तो डेली का एक दो बनाना खा सकते हैं आप। ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन, इंडाइजेशन, एसिडिटी की दिक्कत रहती है तो रात में सोते समय आधा कप आप पानी गर्म कीजिए, इसके अंदर आधी या एक चम्मच गाय का देसी घी डालिए, रोज रात में पिए, आपकी स्किन हेयर भी अच्छा रहेगा और आपका डाइजेशन भी अच्छा रहेगा। दूसरा, आपको कभी-कभी अचानक से खड़े होंगे तो चक्कर वगैरह आ सकता है। आपकी बीपी की जो मेजरमेंट है वो हर महीने होती रहनी चाहिए, बीपी फ्लक्चुएट हो सकता है, शुगर फ्लक्चुएट हो सकता है, तो कभी-कभी सडन आपको ऐसा बैठे-बैठे ब्लैकआउट हो जाएगा, चक्कर आने की दिक्कत हो सकती है, थकान ज़्यादा लग सकती है आपको। तो अभी मैंने बताया हाइड्रेशन मेंटेन कीजिए, protein rich fruits, dry fruits, protein rich diet ये सब लीजिएगा, जिससे आपका वहाँ पे न्यूट्रिशन अच्छे से बना रहना चाहिए, क्योंकि बच्चा तो आपकी बॉडी में से जो लेना है वो लेना ही है, आपको अपना न्यूट्रिशन मेंटेन करना ज़रूरी होता है। वेरिकोस वेन की दिक्कत हो सकती है यदि आपकी जो बेसी है जो ज़्यादा देर तक आप खड़े रहते हैं तो वेरिकोस वेन की दिक्कत भी शुरू हो सकती है। हाथों पैरों में सूजन की दिक्कत भी आ सकती है, तो सॉल्ट वगैरह कम रखिएगा, हाइड्रेशन मेंटेन कीजिएगा, बीपी अपना अच्छे से मेजर करते रहिएगा।
दूसरा, वहाँ पर डाइट में तो जो भी खाना चाहे वो खा ही सकते हैं, लेकिन मैंने अभी बताया प्रोटीन रिच डाइट अच्छे से रहना चाहिए, स्पेशली ब्रेकफास्ट, डेली का एक सीजनल फ्रूट और वहाँ पे हाइड्रेशन मेंटेन करना ज़रूरी है। एक्सरसाइज वगैरह नहीं चालू किया है तो कर दीजिएगा, क्योंकि नॉर्मल डिलीवरी के रेट बहुत ही कम हो रहे हैं ड्यू टू हमारी लाइफस्टाइल। लेकिन वहाँ पर आप एक्सरसाइज अच्छे से करेंगे तो आपकी नॉर्मल डिलीवरी के रेट भी बढ़ेंगे। तो एक्सरसाइज चालू नहीं की है, योगासन चालू नहीं किया है तो स्टार्ट कर दीजिएगा। इस वीक के दौरान आपको कौन-कौन से टेस्ट कराने चाहिए, तो देखो छठे महीने के अंदर यदि अभी तक नहीं कराया तो मैं बोल देती हूँ, छठे महीने के अंदर स्पेशली आपको वहाँ पे एक आरबीएस रिपीट कराना होता है, यानी कि रेंडम शुगर, हीमोग्लोबिन रिपीट कराना रहता है और वहाँ पे थायराइड टीएसएच रिपीट कराना रहता है। ये तीन टेस्ट हर तीन तीन महीने पे होना ज़रूरी है। तो छठे महीने में ये तीन टेस्ट अभी तक आपने नहीं कराया तो करा लीजिएगा। बीपी का तो मैंने बताया, वो तो आपका वहाँ पे मेजर होगा ही, और यदि इसमें कुछ दिक्कत आती है तो उसकी ट्रीटमेंट भी चालू करनी ज़रूरी है। अल्ट्रासाउंड भी इस वीक में, यानी कि छठे महीने में आपने नहीं किया हो तो छठे महीने के दौरान भी एक अल्ट्रासाउंड कराना ज़रूरी है। छठे महीने के आगे से छः सात आठ ये महीने ऐसे है कि यहाँ पर एमनियोटिक फ्लूइड, आपका तरल पानी जो रहता है बच्चे के आसपास का, वो कभी भी कम हो सकता है, स्पेशली समर में। तो यहाँ पर आप अल्ट्रासाउंड हर महीने कराते रहना ज़रूरी है। बच्चे का विकास कैसा हो रहा है वो आप सोनोग्राफी की मदद से जान सकते हैं, यानी कि आपकी जो एलएमपी रहती है, लास्ट पीरियड की डेट जो रहती है, उसके अनुसार आपको एक EDD, expected date of delivery दी जाएगी। और सोनोग्राफी जब जब आपकी होगी तब तब आपको एक स्पेशल ईडीडी दी जाएगी जो हर सोनोग्राफी के बाद चेंज होगी, क्योंकि वो बच्चे के जो ग्रोथ होता है उसके अनुसार डिपेंड रहती है। तो आपकी L M P D D और आपकी U S G D D वो दोनों साथ में चलनी चाहिए। मैक्सिमम गैप आपका आठ दिन का होना चाहिए, आठ दिन आगे आठ दिन पीछे रहे तो चलेगा। उसके ऊपर से हम जान सकते हैं कि बच्चे का विकास परफेक्ट हो रहा नहीं, तो अल्ट्रासाउंड भी कराते रहना ज़रूरी है। आपके सप्लीमेंट्स अभी सब चल रहे होंगे, जैसे आयरन, कैल्शियम वगैरह, डी एच बच्चे के ब्रेन के लिए, वो सब आपको अच्छे से लेना है। डाइट चाहे कितना भी अच्छा ले लो, लेकिन सप्लीमेंट्स को एक भी दिन मिस नहीं करना है। दूसरा, आप वर्किंग मदर है तो आपको प्रोटीन बिस्किट्स जो आते हैं वो अपने पर्स में रखने चाहिए, एनर्जी ड्रिंक रखने चाहिए, कोकोनट वाटर लेते रहना चाहिए, जिससे आपका वहाँ पे थकान कम लगेगी। वरना आपका घर और जॉब दोनों संभालते संभालते कभी-कभी प्रेगनेंसी में कॉम्प्लिकेशंस आना शुरू हो जाता है, तो अपना वो उस तरह से भी ध्यान रखिएगा। ये बात होगी ट्वेंटी फिफ्थ वीक में आपके अंदर बच्चे के अंदर क्या-क्या बदलाव हो सकते हैं। नेक्स्ट वीक फिर से मिलेंगे ट्वेंटी सिक्स वीक के साथ। अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। प्रेगनेंसी रिलेटेड सारे जो जो कॉम्प्लिकेशंस रहते, जो जो दिक्कतें रहती है, जो गाइडेंस चाहिए बच्चे का ग्रोथ के लिए, सब कुछ आपको इस Garbh Guru चैनल पे मिल जाएगा। तो चैनल को Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलना है।
वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर भी कर दीजिएगा। और आपको कुछ कंफ्यूजन है, क्वेरी है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ ही सकते हैं, या हम Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे भी क्यू एन ए सेशंस होते रहते हैं। तो चलिए फ्रेंड, फिर जल्दी से मिलेंगे, तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी, बाय।